प्रदान्मंत्री नरेंद्र मोधी के जनम दिवस पर पहल जन सिवा संस्थान ने बाटी पौधे 251 तुल्शी के पौधों का क्या वित्रण अगवान्थ उनिवेस्टी एजमेर लेकर आए हैं कोविड-19 के मुश्किल दौर में ये बीएड, बीएसी बीएड, बीए एललबी, बीपीटी, बीफार्माट और बीटेक डिप्लोमाइन माइनिंग जैसे कोर्सिस पर विशेश चूर। साथ ही S.C.S.T. काटिकरी के लिए सौ प्रतिशन तक्तिकी स्कॉलर्शिप और लोन सुईदा, एड्मिशन के लिए आज ही विजित करें बगवान्थ उनिवेस्टी नियर जर्राना अस्पताल अजमेर। गुरुवार को भारत के प्रदानमंत्री नरेंदर मोदी के सत्तरवे जनम दिवस के अफसर पर भारती जनता पार्टी सहीत, विभिन सामाजिक संगटन कई तरह के सेवा कारे कर रहे हैं। उसी के तहट पहल जनसेवा संस्तान की ओर से 251 तुलसी के पौदों का वित्रण किया गया। अर्मिरकन नम्बर वन प्राइव इंजिनरींड गॉल एक ग्रेट रांकिंग भाई बित्यू बीकनेट बेस्ट इंफ्रस्ट्रक्टर्ट्रक्ट्ट्रे एक्सलिन टीजिंग मेथ जिदोलोजी स्किल बेस्ट लेर्निंग। अभी गुलाबबाडी मार्ग पर राधारानी गाडन के यहां मानने एनरेंड मोधी जी के जन दिवस के उपलक्ष में पहल जन सेवा संस्थान के मात्यम से तुर्सी के पौधे का वितरन किया गया है निश्चत रूप से तुल्सी भात्य संस्कृती में एक पवित्र पौधा माना गया है आयुरवेद में और बाकी जगों पर भी तुल्सी का बहुत महत्व है तुल्सी को हर महिला अपने घर में रखना चाती है उसका पूजन करना चाती है और उसी बात को ध्यान में रखते आज 251 तुल्सी के पौधों का वितरन यहां से किया गया घमले के साथ में तुल्सी के पौधे दिये गए हैं और निश्चित रूप से यह बहुत बड़ा पुन्य का काम है इसी क्रम में सीटा गौशाला में गायों को चारा डामने का करिक्रम होगा और महिला मोर्चा ने सीट में भजन का करिक्रम रखा गया तो इस तरह सरीी तुल्सी का पोधे का वितरन किया जा रहा है तो यह तुल्सी का का सत्तरवा जनम दीन है उस उप्लक्ष में 251 तुलसी के पहुंदे मैं गमले सहीद पहल जन्सेवा सलस्तान के दोवारा बाटे गए और हमारी बड़ी वैन श्रीमती अनीता जी वदेल विदायक अजमेर दक्षिन का मुख्यातित इसकारी क्रम मेरा नितेज आतरे अद्दक्ष पहले है जो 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 जो